Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। बने रहिए हमारे चैनल के साथ। क्यों? क्योंकि हम आपको 100% फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराते हैं। जैसे कि आप हमारे पीछे देख रहे हैं कि यहाँ पर magnet brains के टेस्ट पेपर आपको 100% फ्री प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। सिर्फ आपको ये टेस्ट पेपर ही 100% फ्री प्रोवाइड नहीं कराए जा रहे हैं, आपको यहाँ पर किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12th, आपका olympiad, NTSE, UPSC, state board, Hindi medium, English medium, जितना भी स्टडी मटेरियल है आपको टोटली 100% फ्री प्रोवाइड कराया जाता है। हम कभी ऐसा नहीं करते कि हमने आपको दो वीडियो फ्री में दिए और उसके बाद हम बोलते हैं कि आपको हर क्लास के लिए इतना स्टडी मटेरियल परचेज करना पड़ेगा या इतना कोई स्कीम लेनी पड़ेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप जिस भी क्लास में जाकर कुछ भी देखना चाहते हैं आपको टोटली फ्री प्रोवाइड होगा। तो हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि हमारी कोशिश रहती है कि आप सभी का स्टडी बहुत ही स्मूथली चलती रहे। तो जैसे आप देख रहे हैं कि आज हम आपके लिए magnet brains टेस्ट पेपर लेकर आए हैं। ये टेस्ट पेपर आपको पहले ही प्रोवाइड कराए जा चुके हैं, इनका PDF आपको प्रोवाइड कराया जा चुका है। I hope आप सभी ने इसको सॉल्व कर लिया होगा। आज हम इसका आपको सोल्यूशन कराएंगे। तो देखते हैं कि ये कौन सी क्लास का है और कौन सा चैप्टर है। तो आज की हमारी जो क्लास है वो है 10th Hindi course B का व्याकरण। ये जो टॉपिक हमने आज लिए हैं ये हिंदी कोर्स बी के हैं, suchna lekhan और laghu katha lekhan, ये दोनों ही टॉपिक हमारे इस पेपर में थे, हमने आपको दिए हैं। आपको पता है कि इसमें 4 हमारे पास सूचना लेखन है और 4 laghu katha lekhan है। इनको किस तरीके से लिखेंगे, इनका क्या तरीका रहेगा, सभी कुछ को हम यहाँ पर ध्यान से देखते हैं। तो सबसे पहले जो शुरू हो रहा है वो है हमारा सूचना लेखन। क्या है? आप अपनी कॉलोनी की कल्याण परिषद के अध्यक्ष हैं। अपने क्षेत्र में पार्कों की साफ सफाई के प्रति जागरूकता लाने हेतु कॉलोनी निवासियों के लिए 40 से 50 शब्दों में आपको एक सूचना तैयार करनी है। तो देखिए, सूचना जो भी होती है ये एक सार्वजनिक नोटिस है। यहाँ पे हमें क्या देनी है, एक सार्वजनिक नोटिस हम दे रहे हैं, सभी लोगों के लिए दे रहे हैं, जितने भी कॉलोनी वासी हैं उनको दे रहे हैं। तो यहाँ पर ये सूचना किस तरीके से लिखेंगे, क्या क्या फॉर्मेट रहेगा, ध्यान से देखिएगा इसको। तो सबसे पहले जो हम लिखेंगे ये किसको हम सूचना दे रहे हैं, आदर्श कॉलोनी नरेश नगर दिल्ली। तो आप यहाँ के अध्यक्ष हैं तो आपने यहाँ पर ये नाम डाल दिया। सूचना है, सबसे पहले ये एक सूचना है तो हम टॉपिक जरूर डालेंगे कि ये सूचना है। किस डेट को आप दे रहे हो, दिनांक आपने डाल दी 10 मार्च, ठीक है। अब उसके पहले यहाँ पर जब भी जैसे हम लोग लेटर में विषय लिखते हैं ना, उसी तरीके से ही लिखते हैं, लेकिन पूरी तरीके से वैसे नहीं होते। जैसे यहाँ दिया है सभी पार्कों की साफ सफाई के प्रति जागरूकता संबंधी सूचना। तो जैसे हम लोग यहाँ पत्र में विषय लिख के और फिर डैश करके लिखते हैं, आपको वो विषय नहीं डालना। अब ये सूचना किस मैटर पे है, आप एक लाइन में पहले आप उसको दे दोगे। तो मैटर क्या है, सभी पार्कों की साफ सफाई के प्रति जागरूकता संबंधी सूचना, यानी सभी को हम जागरूक करते हुए एक सूचना दे रहे हैं।
अब क्या सूचना है, ध्यान दीजिए। कॉलोनी के सभी निवासियों को सूचित किया जाता है कि हमारी कॉलोनी में पार्कों की साफ सफाई के प्रति जागरूकता लाने हेतु विशिष्ट अभियान का आरंभ किया जा रहा है। यह अभियान 12 मार्च से प्रारंभ होकर 16 मार्च तक दोपहर 2:30 बजे से शाम 6 बजे तक चलेगा, यानी कि डेली ये 2:30 से 6 बजे तक चलेगा। इस अभियान के अंतर्गत साफ सफाई के महत्व को प्रतिपादित करते हुए प्रतिदिन 4-5 पौधों को आरोपित किया जाएगा। अतः आप सभी निवासियों से निवेदन है कि इस अभियान में बढ़ चढ़कर भाग लें। तो एक रिक्वेस्ट करते हुए चीज आपको बस सूचना भी दी गई और रिक्वेस्ट भी किया जा रहा है कि इस अभियान में आकर शामिल होइए। अब कौन दे रहा है इस सूचना का? आप अध्यक्ष हैं, आपने अध्यक्ष लिया, अपना नाम लिखा और जिस सोसाइटी में आप अध्यक्ष हैं उस सोसाइटी का नाम लिख देंगे। तो इस तरीके से। अच्छा, एक चीज हम आपको पहला स्टार्टिंग में कि सबसे पहले आप एक रेक्टेंगल बॉक्स जरूर बनाइएगा। विज्ञापन है, सूचना है, संदेश है, ये सभी जो है ना एक रेक्टेंगल बॉक्स से ही हम शुरू करते हैं। सबसे पहला काम हमारा इसमें क्या है, फॉर्मेट में हम एक रेक्टेंगल बॉक्स ड्रॉ करेंगे। उसके अंदर सबसे पहले ये सूचना किनके द्वारा जारी करी जा रही, किस संस्था के द्वारा जारी करी जा रही है वो लिखेंगे। फिर ये क्या है, एक सूचना है। फिर दिनांक है, इस सूचना का विषय क्या है आप एक लाइन में पूरा करेंगे एक्सप्लेन। फिर उस विषय का पूरा विस्तार करेंगे। विस्तार करने के बाद आप अपना पदनाम डालेंगे, अपना नाम डालेंगे और फिर जहां पर भी आपने ये पद ग्रहण कर रखा है वो लिखेंगे। तो ये कुछ मेन टॉपिक्स हैं जिनका आपको पूरा एक फॉर्मेट ध्यान करके चलना है। अब नेक्स्ट सूचना देखते हैं क्या है। विद्यालय के सचिव की ओर से समय प्रबंधन विषय पर आयोजित होने वाली कार्यशाला के लिए 40 से 50 शब्दों में एक सूचना तैयार करिए। अब यहाँ पर क्या है, अब सूचना तैयार करी जा रही है विद्यालय के सचिव के द्वारा, ठीक है, विद्यालय सचिव हैं आप, वो आप तैयार करेंगे। समय प्रबंधन यानी कि आप कैसे टाइम टेबल को फॉलो मतलब बनाएं और उसका पूरी तरीके से फॉलो करें, इस चीज को लेकर एक सूचना तैयार करनी है। तो कैसे है देखिए, बाल विकास पब्लिक स्कूल दिल्ली। तो अब जिस भी संस्था में आप कार्यरत हैं, तो आप जैसे स्कूल की तरफ से स्कूल के सचिव हैं तो आप स्कूल का नाम देंगे। फिर वहां पे क्या डालेंगे, सूचित, जैसे देते हैं ना नोटिस, नोटिस जरूर लिखते हैं ना स्कूल्स में, तो आपने बहुत सारी नोटिस लिखी है, तो सबसे पहले नोटिस लिखते हैं, फिर उसके आगे जो नोटिस होता है वो दिया जाता है। तो यहाँ पर उसी तरीके से सूचना देंगे, फिर वही दिनांक देंगे जो भी डेट है। उसके बाद जिस भी विषय में आप सूचना देने जा रहे हैं उसे आप एक लाइन में एक्सप्लेन करेंगे। समय प्रबंधन विषय पर आयोजित होने वाली कार्यशाला हेतु, यानी कि एक आपकी कार्यशाला जो है वो करी जा रही है, उस पर लिखना है। अब क्या सूचना है, सभी विद्यार्थियों को सूचित किया जाता है कि बाल विकास पब्लिक स्कूल की ओर से समय प्रबंधन विषय पर 13 मार्च से 15 मार्च तक कार्यशाला आयोजित की जा रही है।
यह कार्यशाला प्रातः 9 बजे से 10 बजे तक चलेगी। इच्छुक विद्यार्थी 12 मार्च तक पंजीकरण कराना आवश्यक है। पंजीकरण शुल्क 10 रुपए निर्धारित किया गया है। सचिव और आपका नाम, देखिए सबसे पहले पद आया, फिर उसके बाद सचिव यानी कि आपका नाम आता है। तो आप है सचिव के पद पे, तो आपने पद नाम डाल दिया और उसके बाद अपना नाम डाल दिया। यही फॉर्मेट इसी तरीके से आप पूरी तरीके से फॉलो करते चलेंगे। देखिए एक और आपके लिए लेके आते हैं, क्या है, सामान गुम हो जाने या पाए जाने की सूचना देने के लिए सूचना लेखन। अब या तो सामान गुम हो गया है या आपको मिल गया है, इस संदेश में आपको एक सूचना लिखनी है। अब क्या है वो पहले मैटर देखते हैं। आप शांति विद्या निकेतन प्रशांत विहार दिल्ली की छात्रा खुशी मेहरा हैं। अब आपका नाम, आप किस स्कूल में हैं, सभी कुछ बता दिया गया, किस शहर में है, किस स्कूल में है, सभी चीजें आपको दे दी गई। इसमें आपको अपना कुछ नहीं डालना, सारी चीजें मेंशन यही करनी है जो इसमें दिया गया है। फिर है विद्यालय में आपका परीक्षा प्रवेश पत्र गुम हो गया, यानी कि स्कूल में ही आपका क्या है, एडमिट कार्ड खो गया है। इस विषय पर 21 से 30 शब्दों में सूचना लिखिए। अब आपका एडमिट कार्ड गुम है, अब आपको इसी पे सूचना लिखनी है। कैसे लिखेंगे देखिए, सबसे पहले आप जिस स्कूल में हैं उसी स्कूल के लिए आप लिख रहे हैं, तो स्कूल का नाम शांति विद्या निकेतन प्रशांत विहार दिल्ली। अब ये क्या है, सूचना। फिर उसके बाद जिस भी जिन सूचना दी जा रही है आपने डेट डाल दिया। फिर है परीक्षा प्रवेश पत्र गुम हो जाने पर, यानी कि एडमिट कार्ड जो गुम हो गया है, सिंपल किस विषय पे है वो दे दिया। अब आपकी सूचना क्या है उसका सूचना का विस्तारण कीजिए। सभी को यह सूचित किया जाता है कि 27 सितंबर 2000 को विद्यालय के खेल परिसर में मेरा परीक्षा प्रवेश पत्र गुम हो गया है। उस पर मेरी फोटो के साथ मेरा अनुक्रमांक यानी कि रोल नंबर भी अंकित है। यदि किसी को भी वह मिले तो मुझे लौटाने की कृपा करे। खुशी मेहरा, कक्षा 10वीं बी। अब देखिए ये स्कूल में ही गुम हुआ है, तो इसलिए आपकी आइडेंटिफिकेशन क्या है, आपका कक्षा। तो आपने डाल दिया कि मेरी कक्षा ये है और कक्षा जो है सेक्शन भी आपने डाल दिया। दोनों चीजें डाल देंगे तो जिसको भी मिलेगा वो उसी जगह आपको आकर दे देगा। अब देखिए जब गुम हो जाने और खो जाने पर हमको सूचना लिखनी होती है तो हमें कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है। अब वो बातें क्या हैं ये ध्यान दीजिए। सामान गुम हो जाने या पाए जाने की सूचनाओं में निम्न बिंदुओं का होना आवश्यक है, जैसे गुम होने वाली वस्तु का नाम, क्या वस्तु गुम हुई है ये नाम देना जरूरी है। वस्तु की मुख्य पहचान, अब उसकी पहचान क्या है, जैसे इसने इन्होंने पहचान बताई कि उसमें मेरी फोटो चिपकी हुई है और मेरा अनुक्रमांक भी है यानी कि रोल नंबर भी है, तो ये दो पहचान दी उन्होंने वो चीज। फिर संपर्क साधने के लिए व्यक्ति का नाम पता, अब वो अगर मुझसे संपर्क साधना चाहता है, जैसे अभी विद्यालय में था तो उन्होंने कक्षा 10वीं लिख दी, लेकिन अगर आपका विद्यालय में नहीं खोया होता, कहीं बाहर खोया होता, तब आप क्या करते, उस कंडीशन में आप अपने घर का पता देते, ठीक है, तब आप क्या करते, आप अपने घर का पता देते।
गुम होने की दिनांक एवं स्थान, यानी कि किस दिन गुम हुआ है और किस जगह पे गुम हुआ है, क्योंकि भाई जिसको भी मिला होगा उस डेट पे ही मिला होगा और उसी जगह से मिला होगा, तो उस व्यक्ति के लिए आइडेंटिफिकेशन आसान हो जाती कि नहीं ये इन्हीं का सामान है, इसलिए दिनांक और स्थान भी आवश्यक है। फिर आते हैं वस्तु का संक्षिप्त वर्णन। जो भी वस्तु खोई है वो किस रंग, मान लीजिए अभी तो एडमिट कार्ड था तो आपने दे दिया कि उसमें फोटो है, अनुक्रमांक है, लेकिन अगर कोई चीज हुई, मान लीजिए सूटकेस खोया होता तो उस कंडीशन में आप क्या करते, सूटकेस किस कलर का है, ठीक है, अब उसमें अगर कोई और निशानी किस कंपनी का है आप ये भी बता सकते हो, कुछ भी कोई भी चीज ऐसे आप दे सकते हो। तो ये चीज पहचान बताना भी जरूरी होता है। तो ये कुछ जब हम गुम हो जाती है या हमको मिलती है तो ये आइडेंटिफिकेशन हमको देनी पड़ती है, सारी चीजें बता। अब आते हैं नेक्स्ट सूचना हमारे पास क्या है, दिल्ली मेट्रो के कुछ स्टेशनों पर असुविधा हेतु suchna lekhan कीजिए। दिल्ली मेट्रो के कुछ स्टेशन है उसके लिए यात्रियों को जो असुविधा की हो रही है उसकी सूचना लिखते हुए सूचना लिखनी है आपको। अब इसको कैसे लिखेंगे देखिए, दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन, अब ये संस्था के द्वारा लिखा जा रहा है दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन। तो अब यहाँ पर सबसे पहले नोटिस यानी कि सूचना दिया, किस डेट को दे रहे हैं हमने डेट दे दिया। अब ये किस विषय पे दिया जा रहा है, रेल सेवा, मेट्रो रेल सेवा बाधित होने पे, मतलब इस दिन जो है रेल सेवा बाधित रहेगी, आपको ये देना है। अब कैसे विस्तारण करिए, मेट्रो रेल सेवा बाधित होने के विषय में सर्वसाधारण को यह सूचित किया जाता है कि सुरक्षा संबंधी कारणों को देखते हुए 14 और 15 अगस्त को विधानसभा, civil lines, Tis Hazari, Kashmiri gate, Chandni Chowk, Chawdi Bazar और केंद्रीय सचिवालय मेट्रो स्टेशन 12 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक बंद रहेंगे। यात्रियों की असुविधा के लिए खेद है। इन दिनों क्या होता है, वहां पर परेड होती है तो बहुत रश रहता है, तो सुविधा जो है ना सुरक्षा कारणों से वहां की सुरक्षा में सेंध ना लगने पाए, कुछ ना होने पाए, इस कारण से मेट्रो रेल सेवा बाधित करी जा रही है। तो किस दिन करी जा रही है, किन स्थानों पर करी जा रही है, किस समय करी जा रही है, वो सभी दे दिया। अब इसको कौन दे रहा है, कुणाल श्रीवास्तव, मुख्य प्रबंधक अधिकारी DMRC। तो वहां के जो अधीक्षक हैं उनका पद और आपने उनका नाम दे देंगे। तो ये इस तरीके से हमने सूचना तैयार कर ली। तो I think इसमें आपको समझ में आ गया होगा। पहला जो पॉइंट है वो आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले रेक्टेंगल बॉक्स जिस संस्था के द्वारा है वो आप लिखोगे। तीसरा ये एक नोटिस है ये लिखेंगे। चौथा आप डालेंगे डेट, ठीक है, चौथा आपका पॉइंट क्या रहेगा, आपकी डेट रहेगी। पांचवा आप जो भी विषय पर आप सूचना देने जा रहे हैं उसे आप देंगे। फिर छठा हमारा रहेगा विषय का विस्तारण। सातवां रहेगा आपका नाम और आपका पदनाम रहेगा आठवां। तो ये 8 पॉइंट आपको इसी क्रमांक में लेकर चलने हैं, ये ध्यान रखिएगा। इन आठों पॉइंट को आप इसी तरीके से फॉलो करेंगे, कोई भी आगे पीछे नहीं करना, कुछ नहीं करना कि दिनांक उधर की जगह आपको इधर, दिनांक आपको बाईं तरफ लिखनी है, बाईं तरफ ही लिखेंगे।
विषय आपको बीच में लिखना है, मिडल में ही लिखेंगे, सूचना भी बीच में लिखेंगे, संस्था का नाम भी बीच में लिखेंगे, ये ध्यान रखना है। आपको अपना नाम, पदभार नाम जो है वो भी आपको बाएं तरफ ही लिखना है। ये चीज़ इसी तरीके से आप विस्तारण करते पूरा चलेंगे। अब आते हैं हम अपने दूसरे टॉपिक यानी कि laghu katha lekhan पे। laghu katha lekhan क्या है इसको हम सभी समझ चुके हैं। अब इसमें लघु कथा लिखी कैसे जाती है वो देखेंगे। क्या है, एक ऐसी मौलिक कथा लिखिए जिसके अंत में यह वाक्य लिखा गया हो, अंततः मैं अपनी योजना में सफल हो सका या हो सकी। यानी कि आपको एक ऐसी कथा लिखनी है जिसमें हम जो है अपनी सफलता को बता सकें कि हाँ अंततः मैंने इतनी कोशिश करी और मैं सफल हो गया। कोई भी ऐसी आपको एक कहानी बनानी है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, कथा। मैं बचपन में अक्सर अपने दादाजी से एक बात सुना करता था कि तुम्हारा जीवन तभी सफल है जब तुम दूसरों के काम आ सको। तब ये बातें मेरे समझ में नहीं आती थी, लेकिन पिछले दिनों मेरे साथ एक ऐसी घटना घटी जिसने मुझे अंदर तक झंझोड़ दिया और दादाजी की बातें बार बार स्मरण होकर अपनी सत्यता को सिद्ध करने लगी। क्या है, उस दिन मैं रात को ऐसे ही टहलने के लिए घर से बाहर निकला था। मन में पहले से ही बहुत सी बातों को लेकर उधेड़ बुन चल रही थी कि तभी अचानक मेरी नजर सड़क के दूसरी ओर बने कूड़ेदान पर पड़ी। मैंने देखा वहां 7 से 8 साल के कुछ बच्चे कूड़ा उठा रहे थे, पर एकदम से मेरी नजर एक बच्चे पर आकर रुक गई। मैं सड़क पार करके उनके पास गया तो देखा वह बच्चा कूड़ेदान में फेंकी गई खाने से भरी हुई पॉलीथिन ढूंढ रहा था और उसमें से खाना निकालकर खा रहा था। मेरा शरीर उस दृश्य को देखकर निस्तब्ध रह गया। मतलब भुखमरी क्या होती है, वो बच्चे किस तरीके से खाना लेते हैं, ये सारी चीजें वहां पर थी। पूरे रास्ते मेरे मन में वही दृश्य चलता रहा। मैंने घर पहुंचकर निर्णय किया कि भूख से तड़पते इन बच्चों के लिए अपने स्तर पर कुछ न कुछ कार्य अवश्य करूंगा। मैंने अपने कुछ साथियों को इस घटना के विषय में बताया और मिलकर उनकी सहायता करने के लिए कहा। मैंने उन्हें सुझाव दिया कि हम लोग शाम के समय मोहल्ले के ढाबों और रेस्टोरेंट से उनका बचा हुआ खाना सस्ते दामों पर खरीद कर इन बच्चों को बांट देंगे। सभी ने मेरे इस निर्णय की प्रशंसा करते हुए अपने स्तर पर सहयोग करने की बात कही। अगले दिन शाम को हमने अपनी योजना अनुसार कार्य किया और कुछ बच्चों को भोजन कराया। अंततः अपने दोस्तों की सहायता से मैं अपनी योजना में सफल हो सका। तो कोई भी ऐसी योजना जो आपने सोची हो, कुछ हो, तो उसको एक कहानी के रूप में ढालकर आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर तो आपको एक कहानी बना दी जिसमें आपको टॉपिक दे दिया कि अंततः मैं सफल हो सका, तो आपने इस तरीके से लिखा। अब हमारी आती है दूसरी कहानी। दूसरी कहानी में क्या दिया है, एक मौलिक कथा लिखिए जिसका आधार निम्नलिखित उक्ति हो।
मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। अब एक आपको ऐसी कथा लिखनी है जिसमें ये सूक्ति पूरी तरीके से फिट हो, कि यानी कि मन में अगर हम सोच लें कि हम हार गए तो हम हार जाते हैं, और अगर हम मन में ठान लें तो हम जीत कर ही दम रहते हैं, चाहे परिस्थितियां कितनी ही विपरीत और मुश्किल क्यों ना हो। तो इसी तरीके से यहाँ पर लिखेंगे। कैसे लिखेंगे देखिए, यहाँ पर सबसे पहले हमें इस उक्ति का अर्थ, क्योंकि जब हमारे पास उक्ति आती है ना तो हमें उनके अर्थ को भी एक्सप्लेन करना पड़ता है, तो यहाँ पहले उसको हम एक्सप्लेन करेंगे। मन के हारे हार, मन के जीते जीत, प्रस्तुत उक्ति का अर्थ है कि यदि हमारे मन में किसी कार्य के प्रति दृढ़ संकल्प है तो कोई भी कार्य असंभव नहीं है। यदि हमारे मन में हार मान ली तो हार निश्चित हो जाएगी, और यदि हमारे मन में आत्मविश्वास, जीतने की इच्छा है तो जीत निश्चित है। यह उक्ति निम्नलिखित कथा द्वारा स्पष्ट रूप से समझाई जा सकती है। अब आप यहाँ समझाओगे, एक कथा देनी है, यानी कि आपको कहानी लिखनी है, तो अब यहाँ पर हम कहानी लिखेंगे। क्या है, एक बार की बात है, दो राजाओं के बीच भयंकर युद्ध हुआ। जैसा कि होता है कि युद्ध में एक की ही विजय होती है और एक की हार निश्चित होती है। इस युद्ध में भी ऐसा ही हुआ। एक राजा इस युद्ध में हार गया, उसने जन धन की बहुत हानि हुई। उसके सैनिक पराजित राजा को ढूंढ रहे थे। पराजित राजा अपना जीवन बचाने के लिए भागा भागा फिर रहा था। उसने छिपते छिपाते एक खोह में शरण ली, यानी खोह मतलब एक गुफा टाइप की जगह, वहां शरण ली। वह मन में पूरी तरह पराजित हो चुका था। खोह में छिपा हुआ भी वह मानो अपनी मृत्यु की प्रतीक्षा कर रहा था। उसे इस बात का पूरा विश्वास था कि शत्रु की तलवार कभी भी उसका काम तमाम कर देगी। वह इसी विचारों में खोया हुआ था कि उसकी नजर एक मकड़ी पर पड़ी जो खो के दरवाजे पर जाला बनाने में व्यस्त थी। उसकी कोशिशें बार बार नाकाम हो रही थी, यानी कि वो बार बार कोशिश कर रही थी जाला बनाने की, लेकिन बना नहीं पा रही थी। लेकिन उसने प्रयास करना नहीं छोड़ा, मगर बार बार हार रही थी, लेकिन उसने कोशिश करना नहीं छोड़ा। राजा ने सोचा कि वह बेकार ही प्रयत्न कर रही है, भला आधार के बिना जाला कैसे बनेगा। मतलब अगर कोई चीज है नहीं खो तो वो कैसे जाला बना लेगी, एक आधार तो चाहिए होगा ना जिस पे जाला टिके, तो कैसे बना लेगी। लेकिन थोड़ी देर बाद राजा ने देखा मकड़ी जाला बनाने में सफल हो गई। थोड़ी देर में पूरी खो के मुंह पर जाला बनाया जा चुका था। तभी शत्रु सैनिक वहां आ पहुंचे, लेकिन खो के मुंह पर मकड़ी का जाला बना देख लौट गए। करीब आई हुई मृत्यु तो टल गई, पर राजा एक गहरे विचार में पड़ गया। अब वहां पर जब शत्रु आए तो उन्होंने देखा कि यहाँ जाला बना है, तो यानी कि इसके अंदर तो कोई जा ही नहीं सकता, यानी कि बहुत पहले से बना हुआ है, तो कोई प्रवेश करता तो जाला नहीं होता, तो इसलिए वो वहां से लौट गए। मृत्यु तो टल गई, मगर राजा एक विचार करने लगा। क्या विचार करने लगा? उसने सोचा कि मैं स्वयं तन मन से पराजित था, अतः मैंने मकड़ी को भी हारा हुआ मान लिया, लेकिन वह छोटी सी मकड़ी हारी हुई नहीं थी। वह बार बार गिरकर भी निराश और परास्त नहीं हुई।
क्या मैं मनुष्य होकर भी इस मकड़ी से दुर्बल हूं? उसने अपने मन को मजबूत किया और संकल्प किया कि वह अपने शत्रुओं को अवश्य पराजित करेगा। वह तुरंत उस खो से बाहर निकल आया। अब वह एक हताश, निराश, पराजित राजा नहीं था, वरन मजबूत इरादे वाला व्यक्ति था जिसे हर हाल में विजय पानी थी। उसने अपने साथियों को एकत्र किया और अंत में अपने शत्रु को हराकर अपना राज्य पुनः प्राप्त किया। अतः यह सच ही है, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। यानी कि आप मन में अगर ठान लो तो आप कोई भी चीज आपके लिए असंभव नहीं है। अब इस कथा से आपको सीख क्या मिलती है? तो क्या है, प्रस्तुत कथा से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें अपने मन को मजबूत और दृढ़ संकल्प करके कार्य करना चाहिए, तभी हमें सफलता प्राप्त हो सकती है। मतलब जो भी कार्य आप करने जा रहे हो उससे पहले अपने मन को आप संकल्पी बनाओ, दृढ़ बनाओ, मजबूत बनाओ, संकल्प लो कि चाहे जितनी भी मुश्किल परिस्थितियां हों हम हार नहीं मानेंगे, चाहे जितनी बार पराजित होना पड़े हम पराजित होते रहेंगे, मगर बार बार कोशिश करते रहेंगे, एक बार तो जीतेंगे। इसलिए कोशिश से कभी भी अपने आप को पीछे नहीं करना है। अब इसके बाद आती है हमारी अगली कथा। क्या दिया है? संगठन में शक्ति होती है, कहावत को आधार बनाकर मौलिक कथा लिखिए। अब आपको अभी जैसे एक उक्ति थी, अब यहाँ पर एक कहावत दी गई है। क्या है? संगठन में शक्ति होती है, इसी को आधार बनाकर आपको कविता लिखनी। तो अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हम इस उक्ति का अर्थ यानी कि इस मुहावरे के अर्थ को स्पष्ट करेंगे। संगठन में शक्ति होती है अर्थात साथ मिलकर बड़े से बड़ा कार्य भी आसानी से संभव हो जाता है। इसीलिए कहा गया है शक्ति ही जीवन है। हमें आशावादी, दृढ़ और अनुकूल विचारों को अपनाकर एक साथ संगठन में रहकर कर्म करना चाहिए। संगठन में शक्ति होती है, अकेला व्यक्ति उचित प्रकार कार्य नहीं कर सकता। इसे निम्न कथा द्वारा भली प्रकार समझा जा सकता है। संगठन यानी कि जब हम मिलजुल कर काम करते हैं तब वो बहुत ज्यादा शक्ति हो जाती है और तब हम विजयी होते हैं। तो ये है संगठन यानी कि एकत्र होकर काम करना। अब कथा क्या है, इस कथा को समझेंगे। एक बार अंगुलियों का आपस में झगड़ा हो गया, मतलब ये जो फिंगर्स होती हैं इनका आपस में झगड़ा हो गया। पांचों खुद को दूसरे से बड़ा सिद्ध करने में लगी थी। अंगूठा बोला मैं सबसे बड़ा हूं, उसके पास वाली उंगली बोली मैं सबसे बड़ी। इसी प्रकार खुद को एक दूसरे से बड़ा सिद्ध करने में जब निर्णय नहीं हो पाया तो वह सब अदालत में गए, यानी कहाँ गए, कोर्ट में गए। न्यायाधीश ने सारी बात सुनी और सबसे कहा कि आप लोग सिद्ध करो कि आप कैसे बड़े हो। तो सब तो बोल रहे हैं हम बड़े हैं, तो वो तो बोलेंगे भले आप बड़े हो तो पहले ये सिद्ध तो करो आप बड़े कैसे हो।
अंगूठे ने कहा मैं सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा हूँ क्योंकि लोग मुझे हस्ताक्षर के लिए प्रयोग करते हैं। अंगूठा लगाते हैं ना तो हस्ताक्षर, मैं पढ़ा लिखा हूँ। पास वाली अंगुली बोली मुझे लोग किसी इंसान की पहचान के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। अब वो इसके बाद मतलब क्या है, ये हमें पहचान, कहीं पे भी फिंगरप्रिंट्स देने होते हैं ना तो ये उंगली लगानी होती है, तो ये पहचान के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। उसके पास वाली ने कहा आप लोगों ने मुझे नापा नहीं, अन्यथा मैं ही सबसे बड़ी। अब इस ये बीच इसके बाद वाली उंगली जो है ये सबसे बड़ी होती है, उसने बोला कि आपने नापा नहीं इसलिए मैं देखिए सबसे बड़ी हूँ, इसलिए मैं सबसे बड़ी होती हूँ, तो मैं ही सबसे जो है महान हूँ। उसके पास वाली उंगली बोली मैं सबसे ज्यादा अमीर हूं क्योंकि लोग हीरे जवाहरात की अंगूठी मुझ में ही पहनाते हैं। अब उसके बाद वाली उंगली ने बोला कि इस उंगली में ही जो है सभी लोग रिंग्स पहनते हैं ना, तो इसे बाकी उंगलियों में तो ज्यादा नहीं जल्दी पहनते, इस उंगली में सभी बोलते हैं, तो बड़ी वाली उंगली के पास ये वाली उंगली, तो उसने बोला मैं सबसे ज्यादा अमीर हूँ इसलिए मैं सबसे बड़ी हूँ, ये बोला। तभी न्यायाधीश ने एक रसगुल्ला मंगाया और अंगूठे को उठाने के लिए कहा। अब उन्होंने एक रसगुल्ला मंगाया और अंगूठे से कहा कि अब तुम रसगुल्ला उठाओ, अकेले हो ना, तुम सबसे बड़े हो, महान हो, अब तो अंगूठा। अब बताइए बिना उंगलियों की मदद के क्या हम रसगुल्ला उठा सकते हैं? नहीं उठा सकते, कोशिश भी नहीं। आप कभी कोशिश करिएगा घर में कि कोई भी चीज़ आप सिर्फ अंगूठे से उठा लो, कोशिश प्रयत्न करिए, रसगुल्ला भी तो, रसगुल्ला तो छोड़िए, कोई चीज़ भी आप अंगूठे से नहीं उठा पाएंगे। तो क्या हुआ, अंगूठे को उठाने के लिए कहा, अंगूठे ने भरपूर जोर लगाया लेकिन रसगुल्ला नहीं उठा सका। तब सारी उंगलियों ने एक एक करके कोशिश की लेकिन सब विफल रही। अब उन्होंने पहले अंगूठे से कहा तुम उठाओ, तो उसने नहीं उठा पाया, वो नहीं आ पाया। फिर उन्होंने उसके बगल वाली उंगली से कहा कि तुम उठाओ, वो भी नहीं उठा पाई। फिर बगल वाली उंगली से कहा तुम उठाओ, ये भी नहीं उठा पाई। फिर उसके बाद ये वाली उंगली से बोला भाई तुम उठाओ, जो अमीर अपने आप को बोल रही थी तुम उठाओ, वो भी नहीं। मतलब कोई, सभी उंगलियां हार गई, कोई नहीं उठा पाया। अब क्या हुआ, अंत में न्यायाधीश ने सबको मिलकर उठाने के लिए कहा। अब ठीक कहते हैं तुम सब अकेले के लिए नहीं उठा पाए ना, अब सब लोग मिल जाओ, अब रसगुल्ला उठाओ। तो जब सब मिल गए तो रसगुल्ला उठ गया, ठीक है ना। जब कभी भी घर में रसगुल्ला खाओ आप लोग, क्या होता है, या तो स्पून से खाओगे। अब देखो स्पून से खाएंगे, हाथ की जरूरत है भाई, हम स्पून से खा लें। अब एक अंगूठे से स्पून पकड़ के दिखाओ, स्पून पकड़ पाओगे? नहीं पकड़ पाओगे। एक उंगली से भी नहीं पकड़ पाओगे, उसके लिए भी आपको सभी अंगूठे और उंगलियों की जरूरत पड़ेगी। तो चाहे हाथ से खाओ चाहे स्पून से खाओ, आपको उंगलियों की सभी की जरूरत पड़ेगी। तो आप उठाने को कहा तो झट से सबने मिलकर रसगुल्ला उठा लिया। तब न्यायाधीश ने कहा कि तुम सब एक दूसरे के बिना अधूरे हो, अकेले रहकर तुम्हारी शक्ति का कोई अस्तित्व नहीं है, जबकि संगठित रहकर तुम कठिन से कठिन काम आसानी से कर सकते हो। इसी प्रकार यदि एक लकड़ी को तोड़ा जाए तो वह आसानी से टूट सकती है, परंतु यदि लकड़ियों को एकत्रित कर उसे मजबूती से बांध दे तो उन लकड़ियों को के गट्ठे को तोड़ पाना असंभव है। तो आपने वो किसान वाली कहानी सुनी होगी कि किसान जो है बच्चों को समझाता है कि एकता में ही शक्ति है।
फिर बाद में उनको समझाने के लिए लकड़ी देता है। तो वही चीज यहाँ पर हमने दूसरे तरीके से कहानी प्रस्तुत कर दी, संगठन में शक्ति यानी एकता में शक्ति। तो यहाँ पर क्या बताया, सिर्फ रसगुल्ला एक मुलायम वस्तु ही हम इस हाथ से नहीं उठा सकते, हम एक से एक मुश्किल काम, भारी से भारी चीजें भी हम उंगलियों की मदद से उठा सकते हैं। तो ये कहानी के माध्यम से हमने इस उक्ति को सिद्ध कर दिया कि संगठन में शक्ति होती है। अब इससे हमें सीख क्या मिलती है, एक साथ मिलकर संगठन में रहकर किसी भी कार्य को उचित प्रकार से किया जा सकता है। कहा जाता है संगठन में शक्ति होती है, अकेला चना कभी भी भाड़ नहीं फोड़ सकता। तो इसी पे हमने एक मुहावरा और दे दिया, अकेला चना भाड़ नहीं सकता, अकेला चना जो है वो कुछ नहीं कर सकता, अर्थात क्या, अकेला व्यक्ति कमजोर के माफिक होता है। तो अगर वो संगठन में है तो वो मुश्किल से मुश्किल काम भी आसानी से कर लेता है। अब हम आते हैं अपनी अगली कहानी पे, और ये हमारी आखिरी कहानी भी है। क्या है, सावधानी हटी और दुर्घटना घटी। आप अक्सर ट्रक्स में पीछे ये सारी लाइंस लिखी हुई ये वाली देखते होंगे, सावधानी हटी और दुर्घटना घटी। तो क्या है, कहावत के आधार पर मौलिक कथा लिखनी है। अब आपको इस कहावत पर एक कथा तैयार करनी है। तो सबसे पहले हम जो है ये जो उक्ति हमारे सामने दी गई है इसके अर्थ को समझेंगे, ये अर्थ क्या है। सावधानी हटी और दुर्घटना घटी उक्ति का अर्थ है कि जब सावधानी नहीं बरती जाती तब दुर्घटनाएं घट जाती हैं। मनुष्य आज अपने जीवन में इतना अधिक व्यस्त हो गया है कि वह जल्द से जल्द अपने कार्य पूर्ण कर लेना चाहता है। देश में वाहनों की संख्या में प्रतिदिन वृद्धि होती जा रही है। सड़कों पर ट्रैफिक यानी कि परिवहन इतना अधिक हो गया है कि कभी कभी 15 मिनट की दूरी के लिए भी 45 मिनट या उससे भी अधिक समय लग जाता है। घंटों जाम में फंसकर व्यक्ति तीव्र गति से वाहनों को चलाते चलाते, जिससे दुर्घटनाओं की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि मनुष्य कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा कार्य कर लेना चाहता है। अत्यधिक ट्रैफिक होने के साथ साथ लोग लापरवाह होते जा रहे हैं। सड़क पर तीव्र गति से वाहनों को चलाते समय लोग ट्रैफिक के नियमों का पालन नहीं करते। दो पहिया वाहन वाले वाहन तो चलाते समय हेलमेट आदि का प्रयोग नहीं करते, तो दूसरी ओर कार, बस, स्कूटर आदि चलाने वाले व्यक्ति शराब पीकर वाहन चलाते हैं। यही सब खामियां दुर्घटनाओं को अंजाम दे दी हैं। तो दुर्घटना घटी सावधानी का मतलब सावधानी हटी और दुर्घटना घटी का तात्पर्य आपको समझ में आ गया कि क्या होता है। ये कहावत है और ये क्यों साबित हुई, आजकल के ट्रैफिक और गलत आदतों की वजह से ये उक्ति निकलकर सामने आई है। अब इस पर कथा क्या है। एक दिन ऐसी ही दुर्घटना सड़क के चौराहे पे हुई, जिसमें तेज रफ्तार से चली आ रही कार की साइकिल से टक्कर हो गई। टक्कर होने से साइकिल सवार व्यक्ति सड़क के दूसरी ओर जा गिरा। साइकिल पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई थी, यानी कि पूरी तरह टूट फूट गई थी। कार चालक को भी बुरी तरह से चोट आई। यह दुर्घटना तीव्र गति से वाहन चलाने व ट्रैफिक नियम का पालन न करने से हुई थी। घटना स्थल पर उपस्थित लोगों ने दोनों व्यक्तियों को पास के ही अस्पताल में पहुंचाया।
घटनास्थल पर पुलिस कुछ देर पश्चात आई। पुलिस ने उन व्यक्तियों का पूरा ब्यौरा लिखा, साथ ही कुछ चश्मदीद गवाहों से पूछताछ कर रिपोर्ट तैयार की। अस्पताल में पीड़ित व्यक्तियों का इलाज कराया गया। इस दुर्घटना ने सभी को एक सीख दी, जैसे ही सावधानी हटती है वैसे ही दुर्घटना घटती है। यानी कि दोनों को ही जल्दी थी, साइकिल वाला भी जो है वो सड़क नियम का पालन नहीं कर रहा था, गाड़ी वाला भी बहुत तेजी से चला रहा था, तो इस कंडीशन में क्या हुआ कि दोनों की दुर्घटना हो गई। तो यहाँ पर सावधानियां हट गई थी और दुर्घटना घट गई। अब इससे हमें सीख क्या मिलती है? हमें निजी वाहनों का प्रयोग कम से कम करना चाहिए। देखिए, अगर आप कारपूलिंग, जैसे आप हम लोग स्कूल बस में जाते हैं, वैसे तो सब अपने अपने वाहनों में जा सकते हैं, तो क्यों बस आती है? क्योंकि यहाँ पर जो है निजी वाहन का हम इस्तेमाल अवॉइड करते हैं। भाई एक ही कैंपस में अगर बहुत सारे बच्चे जा रहे हैं तो भाई बस वहाँ पहुँच गई, सारे बच्चे एक जगह बैठ पहुँच गए और वहाँ नहीं तो अब देखिए हर कोई अपने बच्चों को छोड़ने जाएगा तो सब अपने अपने व्हीकल्स लेकर जाएंगे, कितने सारे वाहन निकल आएंगे रोड पे, होगा ना। तो इसलिए अब इसी तरह ऑफिस जाने वाले लोग अगर एक ही के आसपास से जाते हैं तो उन्हें भी कारपूलिंग, भाई एक दिन आप अपनी कार निकालिए, उस पर 5 से 6 लोग आ जाएंगे, बैठ जाइए, चलिए 5 आ जाएंगे, 5 बैठिए, दूसरे दिन दूसरा व्यक्ति निकाल लेगा, उसमें 5 लोग बैठ जाइए, तीसरे दिन, तो इसलिए अगर 5 व्यक्ति मिलकर इस तरीके से कार्य करें तो एक दिन में जो 5 गाड़ियां निकलती थी उसकी जगह सिर्फ एक गाड़ी निकलेगी। तो इस तरीके से हम जो है निजी वाहनों का अपने, यानी कि अपने जो पर्सनल व्हीकल्स हैं उनका कम इस्तेमाल करें और सार्वजनिक वाहनों का ज़्यादा इस्तेमाल करें। सड़क पर चलते समय मोबाइल आदि का प्रयोग नहीं करना चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि दुर्घटना होने पर हमें घायल व्यक्ति की सहायता करनी चाहिए, उसे जल्द से जल्द अस्पताल ले जाना चाहिए ताकि उसकी जान बचाई जा सके। यह प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य और दायित्व होना चाहिए। अतः सड़क पर वाहनों को चलाते समय हमें हमेशा निम्न उक्ति का स्मरण करना चाहिए। तो यहाँ पर क्या है, दुर्घटना से देर भली। हम आपको आज का ही वाक्य बताते हैं। आज जब हम यहाँ पर अपने ऑफिस आने के लिए निकले वहां से, अपने घर से, तो बस मुश्किल से हार्डली 5 मिनट का हमने रास्ता तय किया होगा, तो बहुत भीड़ लगी हुई थी। जब ध्यान से देखा, थोड़ा सा हमारी गाड़ी आगे बढ़ी तो हमने देखा कि एक औरत जो है वो सड़क पर गिरी पड़ी थी और उसके सर पे चोट आई हुई थी और उसको लोग घेरे हुए थे। हमारी गाड़ी के सामने उस लेडी को जो है रोड क्रॉस करके इधर किया गया। तो मतलब वो हुआ क्या था, एक तो वो औरत जो है वो रोड असावधानी पूरा पार कर रही थी, यानी कि वो मोबाइल पे बात करते हुए रोड को क्रॉस कर रही थी, जिससे उसका ध्यान जो है अपनी बातों पर था, उसने गाड़ी को ध्यान से देखा नहीं कि वो आ रही है। और जो गाड़ी चला रहा था वो शायद स्पीड में था या जो भी कारण रहा हो, या एकदम से लेडी के आ जाने के चक्कर में वो ब्रेक नहीं लगा पाया और ये दुर्घटना घट गई। तो यहाँ पर हमें क्या है, भले देर हो जाए मगर सड़क पर चलते समय हमें नियमों का पालन करना है, सावधानी बरतनी है, ये सारी चीज़ें ध्यान में रखते हुए हमें चलना चाहिए। हमने आज अपना ही, अब जैसे आपको वाक्य बताया, आंखों देखी बात हमने ये चीज़ देखी और वो हमने आपको बताई।
तो ये हम सभी रोड पर चलते हैं, इसलिए इन सब चीज़ों का ध्यान रखते हुए चलिएगा। तो ये तो एक जनरल बात थी, हम अपनी लघु कथा पे वापस आ जाते हैं। तो लघु कथा जो हम लिख रहे थे, इसमें हमारे सामने जब कोई उक्ति या मुहावरा दिया जाता है, सबसे पहले हमें उसे डिटेल में समझाना पड़ता है। फिर उस पर रिलेटेड कोई कथा अगर वो पहले से कहीं प्रचलित है तो हम उसको बना सकते हैं। अगर आप इनोवेशन कोई कहानी बना सकते हो तो बहुत अच्छा है, आप वो कहानी बनाओ। साथ में कहानी के अंत में कहानी की सीख देना बहुत ज़रूरी होता है। ये 3 पॉइंट्स आपको किसी भी कहानी में ज़रूरी है। अगर मान लीजिए कोई वो उक्ति नहीं है तो आप सीधे भी कथा को शुरू कर सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको कथा लेखन में ध्यान रखनी है। तो इस तरीके से ये हमारा टेस्ट पेपर जो था सूचना लेखन और laghu katha lekhan यहाँ पर समाप्त होता है। हमारे आगे और भी सिर्फ हिंदी के नहीं, आपके और भी सब्जेक्ट के जो हैं वो टेस्ट पेपर, आपके लाइव सेशंस और आपके सैम्पल पे बहुत सारी चीज़ें आपकी आगे आती रहेंगी। तो उसके लिए आपको करना क्या है कि आप सिर्फ हमारे चैनल का सब्सक्रिप्शन बटन दबा दीजिए। जब आप इसे सब्सक्राइब कर लेंगे तो आगे जो भी आपके वीडियोज़ आने वाले हैं उसके नोटिफिकेशन आपके लिए अवेलेबल हो जाएंगे पहले, तो आपके लिए ईजी रहेगा कि इतने टाइम पे हमको ये वीडियो आने वाला है, हम देख लेंगे। हमारे चैनल पे आपको जितना भी कंटेंट और वीडियो प्रोवाइड कराया जाता है ये 100% फ्री रहता है, इसके लिए हम कुछ भी चार्ज नहीं करते। साथ ही जितना कंटेंट रहता है टोटली अरेंज्ड रहता है। टीचर्स बहुत एफर्ट्स के साथ आपको यहाँ पर पढ़ाते हैं कि कोई भी चीज़ आपसे मिस नहीं होने पाए और कोई भी चीज़ ऐसी ना हो जिसमें आपको डाउट रह जाए। इसलिए हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.